हलो गाइज वेलकम बैक टू मैं यूटूब चनल दीपक मोर्या मेडिकल नालिज आज हम इस इंस्टूमेट के बारे में डिस्कस करने जा रहा है उसका नाम है फोटो थेरपी तो आएए आज हम आपको फोटो थेरपी से इंट्रोडिक्स कराते हैं और जानेंगे इसके फ्यूचर्स के एंड इसके यूजिस एंड इसके कॉंप्लिकेशन के बारे में फोटो थेरपी हैस बीन यूज्ज सिंस नाइटीन फिप्टीएट फॉर दा टीट्मेंट आफ दा न इंडए अब हम आपको इसके पार्ट के बारे में बताते हैं जो आपको देख रहा है इसको हम यहां से बेंटिरेशन होता है ठीक है इसको हम बेंट बोलते हैं यह तक कि लाक जो है वहें फिट नाओ और बच्चा है पथर मिना जाए बेबी तो इसको वाम होने कि चांसे ज होता है और यहां से हम इसकी जो लेंट है वो एज़ेस्ट्मेंट करते हैं ठीक है जब बेबी को फोर्टरपी लगाते तो इसकी जो डिस्टेंस है वो हमको 35-45 सेंटीमेटर रखनी है ओके आपको इस टक्सिर यहां पर देखता भी होगा जो देख रहे हैं आप यहां पर यहा पर देख सकते कि कितना टाइम फोर्टरपी यूज लगा है ठीक है और बाकी जो इसका टैमिंग है वो 50,000 होर्स यानि 50,000 घंटे तक हम इसको यूज करते हैं बाकी इसके बाद हम इसको चेंज कर देते हैं यह जो हमारी फोर्टरपी यह जील कंपनी की है होगे इसकी जो ब हम जानते हैं इसके प्रिकॉशन के बारे में जब बेबी को हम फोर्टरपी लगाते तो इसके जो आइस है इसको कवर करके रखना है हमको आई-पैट से और इसका जनेटेलिया है इसको नेपी से कवर करके रखना है कभी-कभी ऐसा होता है जो प्रमेचर बेबी होते हैं उन अच्छे को डियाडिशन भी हो सकता है ओके एंड ब्रॉंज बेवी सिंड्रोम एंड ओवर हीट या है पर थर्मिय हो सकता है ओके बैसे मैंने न्यूरिटल जॉइंट इसके ऊपर एक वीडियो टिटेल में बना रखा है अब उसको जाके मेरे चैनल पर देख सकते मैं उसका ल और यूजिस कॉम्प्लिकेशन के बारे में पूरा डिटेल में मैंने आपको बता दिया है ठीक है